तो 100 के होने के बाद की ये फर्स्ट वीडियो है, तो first of all thank you so much guys once again. बहुत ज़्यादा जो है आप लोगों का सपोर्ट मुझे मिला है, प्यार मुझे मिला है, उसके कारण हमने जो है 100 के का जो एक बार है वो क्रॉस कर लिया है। आगे बहुत जो है हमें जाना है, तो ऐसे ही बने रहना चैनल पे, और भी हाई क्वालिटी वीडियोस आपको देखने को मिलेगी। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन ऐसे ईयरफोन जो एक ही प्राइस रेंज में हमें देखने को मिलते हैं और बहुत ज्यादा लोग कंफ्यूजन में ये आ जाते हैं बोट की तरफ से, boat Rockerz 255 Pro, सेकंड है boat Rockerz 335 और तीसरा है boat Rockerz 330। इन तीनों की प्राइस रेंज में सिर्फ और सिर्फ 100 रुपीस का जो है आपको डिफरेंस मिल जाता है। और मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं मेरी earphones वाली वीडियो में कि भाई बोट का कौन सा ईयरफोन लिया जाए, काफी ज्यादा कंफ्यूजन है। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को भाई बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर सॉर्टेड वे में समझा दूंगा कि आपको कौन सा परचेस करना है और कौन सा नहीं करना है। और आज की वीडियो पे हम लेके चलते हैं सिर्फ और सिर्फ 1400 लाइक का टारगेट, वो भी जरूर कर देना। बिल्ड क्वालिटी की बात करें ना तो boat Rockerz 255 Pro का जो बिल्ड है ना वो प्लास्टिक मटेरियल में बना हुआ है। इवन इसका नेक बैंड भी जो है ना वो मुझे इतना पसंद नहीं आया है, काफी हार्ड सा है। लॉन्ग टर्म के लिए जब इसको आप पहन के रखोगे तो थोड़े दिनों बाद जो है आपको ईचिंग वगैरह होने लगेगी। ये इतना हार्ड है कि भाई अगर इस पर डायरेक्ट सनलाइट जो है कुछ महीनों तक पड़ेगी तो क्रैक होने के काफी ज्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये एक चीज आपको ध्यान में रख लेनी है। प्लास्टिक की क्वालिटी में ही जो इसके आपको मॉड्यूल्स मिल जाएंगे। मॉड्यूल्स की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी, लेकिन नेक बैंड इंपॉर्टेंट होते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लोग पहनते हैं, तो ये जो है मुझे इतने कंफर्टेबल नहीं लगे हैं। वायर की क्वालिटी की बात करूं तो भाई फ्लैट वायर मुझे काफी पसंद आते हैं जो इन earphones में आपको मिल जाते हैं। और वहीं पे इनके जो ईयरबड्स हैं उनकी क्वालिटी भी आपको मेटल में मिल जाती है। तीनों ही earphones में आपको मेटल डिजाइन मिल जाती है, तो वहां पे ईयरबड्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, काफी स्ट्रॉन्ग क्वालिटी मिल जाती है। लेकिन नेक बैंड जो है boat Rockerz 255 Pro का मुझे ज्यादा पसंद नहीं आया है। आगे बढ़े और बात करें boat Rockerz 330 की, तो यहां पे जो है आपको सिलिकॉन रबर का जो है नेक बैंड मिल जाता है, जो आपको एक काफी अच्छा कंफर्ट दे देगा। वही जो है आपको boat Rockerz 335 में भी देखने को मिलता है, बट दोनों में डिफरेंस ये है कि साइज का थोड़ा सा डिफरेंस है। Boat Rockerz 330 का साइज जो है थोड़ा सा छोटा सा है, विड्थ कम है। वहीं पे आपको boat Rockerz 335 में थोड़ा सा थिकनेस जो है बढ़ा हुआ मिल जाता है। इसको नेक पे अगर पहन के रखोगे ना तो दोनों में ही आपको क्वालिटी काफी अच्छी मिल जाती है। लॉन्ग टर्म के लिए आप पहन के रख सकते हो, कोई भी ईचिंग वगैरह का प्रॉब्लम मुझे पर्सनली नहीं हुआ है। और एक जो इंप्रूवमेंट सबसे ज्यादा होता है वो ये कि आपको दोनों के मॉड्यूल जो है वो मेटेलिक डिजाइन में मिल जाते हैं। तो एक तरीके से आप 100 रुपीज एक्स्ट्रा दे के जो है ना आप हाई क्वालिटी का जो है आप यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी पा सकते हैं। वहीं अगर मैं वायर की बात करूं तो ऑलमोस्ट दोनों की सेम वायर क्वालिटी आपको मिल जाती है। मैग्नेट दोनों के काफी स्ट्रॉन्ग है, अगर आप इन earphones को यूज नहीं कर रहे हो तो आराम से नेक पे टांग के रख सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बटन्स वगैरह की बात करें तो boat Rockerz 330 और boat Rockerz 335 में जो बटन्स है वो मॉड्यूल्स में दिए गए हैं, जो मुझे ज्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि खराब होने के ज्यादा चांसेस नहीं होते हैं। लेकिन boat Rockerz 255 में आपको वायर में ही आपको एक प्लास्टिक का छोटा सा मॉड्यूल मिलता है, जहां पे आपको बटन्स मिल जाते हैं, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और एक जो है प्ले पॉज का बटन। लेकिन ये जो क्वालिटी होती है ना ये जल्दी खराब होने वाली होती है। अगर वायर खराब हो गया इनकेस तो वो मॉड्यूल भी किसी काम के नहीं रहेंगे।
तीनों ही जो है यूएसबी टाइप सी पोर्ट को सपोर्ट करते हैं, तीनों में ही बराबर फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो आप जल्दी से जल्दी यानी कि मैं बोलूं 20-25 मिनट में जो है आप फुल चार्ज कर सकते हो। ये एक टेक्नोलॉजी मुझे बोट की काफी पसंद आती है और ये तीनों में ही मिल जाती है। और बैटरी लाइफ की बात करूं तो वो भी तीनों में ऑलमोस्ट सेम मिलती है, लाइक डेढ़ डेढ़ दिन तक जो है आपको बैटरी बैकअप दे देता है। और बोट मेरे हिसाब से टू थाउजेंड रुपीज में वन ऑफ द बेस्ट है बैटरी लाइफ के मामले में। अब देखो साउंड क्वालिटी की बात कर लेते हैं, और ये एक जो पार्ट है ना यहाँ पे कंफ्यूजन बहुत ज्यादा क्रिएट हो रहा है क्योंकि स्पेसिफिकेशन जो है ना तीनों में एक जैसी मिल जाती है। ध्यान से सुनना, boat Rockerz 255 Pro में आपको 10 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं, boat Rockerz 330 में आपको 10 mm के ड्राइवर मिल रहे हैं लेकिन डुअल ड्राइवर्स मिल जाते हैं। वहीं boat Rockerz 335 में आपको जो है 10 mm के ड्राइवर्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे जो एक सोलह सौ रुपए में वही आपको जो है एक तरीके से 10 mm के ड्राइवर दे रहा है, जो चौदह सौ रुपए में आ रहा है वहां पे भी आपको सेम ड्राइवर मिल रहा है और बीच वाला है उसमें डुअल ड्राइवर मिल रहा है। तो ये एक जो चीज है ना बहुत ज्यादा केओस क्रिएट कर देती है। ये टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है, लेकिन ऑनेस्टली अगर मैं अपना ओपिनियन दूं ना तो यहाँ पे boat Rockerz 335 का ही साउंड जो है मुझे काफी सही लगा है। इसमें आपको क्वालकॉम का एपीटीएक्स जो है कोडेक मिल जाता है। ये एक जो कोडेक है ना ये काफी एचडी क्वालिटी का आपको साउंड प्रोड्यूस करके दे देगा। बेस की क्वालिटी, ट्रेबल की क्वालिटी आपको जो है boat Rockerz 335 में ज्यादा बेटर मिल जाती है। 330 में भी अच्छी है लेकिन पंची बेस बहुत ज्यादा है, सेम 255 Pro के साथ में है। बहुत ज्यादा बेस होने के कारण सर दुखने लगता है, जो बैकग्राउंड में इंस्ट्रूमेंट वगैरह बज रहे हैं ना वो इतने क्लियरली सुनाई नहीं देते हैं। ये एक कमी मुझे इन दोनों earphones में लगी है। लेकिन जो इसका बड़ा भाई है boat Rockerz 335 जो आपको सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज में मिलता है, उसमें आपको साउंड क्वालिटी काफी इंसेन मिल जाती है। ट्रेबल की क्वालिटी भी तीनों में जो है मुझे ऑलमोस्ट सेम लगी है, लेकिन यहाँ पे वोकल्स हो गए या फिर कह लो कि ऑडियो सिंक्रोनाइजेशन वगैरह जो है मुझे परफेक्टली boat Rockerz 335 में लगा है। इसकी कॉल क्वालिटी टेस्ट और गेमिंग टेस्ट मैं आपको आगे डेफिनेटली सुनाने वाला हूं, लेकिन अभी मैं बात कर लेता हूं IPX रेटिंग की। तो यहाँ पे boat Rockerz 330 और 335 में आपको IPX5 रेटिंग मिल जाती है। तो अगर आप बाहर जा रहे हो, बारिश वगैरह हो रही है तो आराम से झेल जाएगा, वाटरप्रूफ नहीं है, पानी में एकदम मत डुबा देना, लेकिन स्वेट वगैरह आता है तो वो भी झेल जाएगा। वही थोड़ा बहुत सीन boat Rockerz 255 Pro के साथ में भी है, लेकिन यहाँ पे आपको ऐसा सर्टिफाइड IPX5 की रेटिंग नहीं मिलती है, लेकिन ये भी जो है बारिश में थोड़ा बहुत जो है काम कर जाएगा। परफेक्टली अगर सर्टिफिकेशन चाहिए तो boat Rockerz 335 और boat Rockerz 330 में आपको मिल जाता है। तो गाइस अब बात करते हैं कॉल क्वालिटी की। तो फटाफट से तीनों के आप सैंपल सुनिए, उसके बाद मैं अपना ओपिनियन देता हूं।
सीवीसी नॉइस कैंसिलेशन के साथ में आता है, तब इन earphones को जब आप पहनोगे तो आपको थोड़ा सा बाहर का कम सुनाई देगा। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही जो है ब्लैकआउट हो रहा है, ऐसा नहीं है।
अब जो आप सुन रहे हो ना ये डायरेक्टली इन ईयरफोन के माइक के थ्रू आ रहा है। मैंने स्विच कर दिया है, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको ऑडियो क्वालिटी कैसी लगी, आपको आवाज आ रही है कि नहीं आ रही है, कंपेयर कर लो दोनों को। बैकग्राउंड नॉइज अगर आपको आ रहा है तो समझ लो कि इतने अच्छे नहीं है।
तो गाइस अभी आप जो ये साउंड सुन रहे हो वो डायरेक्टली इन ईयरफोन के माइक के थ्रू ही सुन रहे हो। मैंने जो है अभी अपने दूसरे नंबर पे कॉल कर दिया है और उस नंबर पे जो है मैंने कॉल रिकॉर्डिंग ऑप्शन इनेबल कर दिया है ताकि मैं आप लोगों को बता सकूं कि कैसी आपकी आवाज जो है सामने वाले यानी रिसीवर एंड पे जाएगी।
तो यहाँ पे आप लोगों ने तीनों की कॉल क्वालिटी सुनी, प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके बताना कि आपको किसकी कॉल क्वालिटी बेटर लगी है। अगर अपना ओपिनियन दूं तो भाई मैं डे टू डे लाइफ में boat Rockerz 335 को ही यूज कर रहा हूं। यहाँ पे आपको जो पीछे का नॉइस है वो ज्यादा कैंसिल होता हुआ मिल जाएगा। boat Rockerz 330 में भी आपको नॉइस कैंसिलेशन अच्छा मिल जाता है, लेकिन 255 में जो है आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं मिलेगा।
सिर्फ सौ दो सौ रुपए का फर्क है और कॉल क्वालिटी में जमीन आसमान का फर्क मिल जाता है। तो यस, boat Rockerz 335 ओवरऑल काफी अच्छा है कॉल क्वालिटी के मामले में। अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो फटाफट से आप गेमिंग लेटेंसी सुनिए, उसके बाद ओपिनियन की बात करते हैं। तो यहाँ पे लेटेंसी के बारे में भी प्लीज कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बता देना। अगर अपना ओपिनियन दूं तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। Boat Rockerz 335 और 330 की ऑलमोस्ट सेम लेटेंसी आपको मिल जाती है, बहुत ही ज्यादा कम है, आप आराम से गेम वगैरह खेल सकते हो। कभी-कभी फर्क समझ में आता है जब बीजीएमआई में काफी टाइम तक खेल रहा हूं तो एक तरीके से ऑडियो सिंक जो है थोड़ा प्रॉब्लम होता है। परफेक्टली किसी भी ईयरफोन में आपको अंडर 3000 रुपीज में नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन बोट के जितने भी earphones आ रहे हैं ना उनमें आपको सिंक्रोनाइजेशन काफी बेटर मिल जाता है। वीडियो लिपसिंग वगैरह में भी जो है आपको काफी अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे लेटेंसी जो है आपको Boat Rockerz 335 और 330 में ज्यादा बेटर मिल जाती है। तो भाई अब मैं अपने फाइनल ओपिनियन दे देता हूं। इन तीनों earphones में सिर्फ और सिर्फ सौ सौ रुपए का डिफरेंस है और यहाँ पे बोट ने ऐसा इसलिए किया है कि भाई अगर किसी का बजट सौ रुपए भी कम है तो हर प्राइस रेंज में जहां पे आपको ईयरफोन मिल जाते हैं। लेकिन देखो हर कोई ईयरफोन जो है सिर्फ दस दिन और पंद्रह दिन के लिए नहीं लेता है। यहाँ पे आप लेते हो earphones लॉन्ग टर्म के लिए, कम से कम एक साल या छह महीने तो यूज करते ही हो। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा कि आप सौ दो सौ रुपए मत देखना, Boat Rockerz 255 Pro को मत परचेस करना, Boat Rockerz 330 को भी परचेस मत करना, दो सौ रुपए एक्स्ट्रा डालो और Boat Rockerz 335 ही परचेस करो। वहां पे आपको एक अच्छा क्वालकॉम एपीटीएक्स देखने को मिल रहा है, साउंड क्वालिटी काफी बेटर है, बैटरी लाइफ में आपको काफी अच्छे इंप्रूवमेंट मिल जाते हैं, प्लस कॉल क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है, उसी के साथ में बिल्ड भी काफी कमाल की है। तो यहाँ पे full and final straight forward होकर आपको बता रहा हूं कि Boat Rockerz 335 is the best option अगर आप बोट के ईयरफोन ही परचेस करना चाहते हो तो। तो गाइस इन तीनों की Best Buying लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, क्योंकि प्राइस में जो है ना ऊपर नीचे होते रहते हैं, सेल में और भी कम हो जाता है, डिपेंड करता है कि आप ये वीडियो कब देख रहे हो। तो आई होप आप लोगों के डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई भी डाउट है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं या फिर Instagram Twitter पे फॉलो करके वहां पे भी डीएम कर सकते हैं। तो इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.